हाँ तो दोस्तों, कैसे हो आप? आज फिर से हम ले रहे हैं एक और नई पेंटिंग बिल्कुल अलग। तो इसमें जो मैं चेक्स बना रहा हूँ, वो मैंने एक फर्मे में कटिंग करके ग्रीन कलर से हम इसमें चेक्स डाल रहे हैं। और नीचे जो दीवार पे हमने बैकग्राउंड में कलर दे रखा है, वो ऑफ़ वाइट कलर है, हल्का सा लाइट ग्रीन शेड में। और बाकी जो ऊपर वाला जो कलर अभी अपन टॉप कोट लगा रहे हैं, वो कलर हमारे पास ग्रीन है, बस ग्रीन, यानी कि जो सबसे डार्क ग्रीन होता है वो वाला ग्रीन। और इस दीवार को हम पूरी को चेक्स में तैयार करने वाले हैं। वैसे तो हमने इसकी ऑलरेडी इसी डिज़ाइन की पहले एक वीडियो अपलोड कर रखी है जिसमें, लेकिन उसमें ये जो वीडियो है उसमें केवल बस नॉर्मल डिज़ाइन है, बीच में कोई अलग फ्लावर्स वगैरह नहीं दे रखा है। तो मैंने इसी कलर में एक पेन केवल चेक्स वाली जो वीडियो है वो अपलोड कर रखी है, लेकिन इस दीवार को बिल्कुल यूनिक और अलग बनाने वाले हम, क्योंकि इसमें जो हम काम कर रहे हैं वो बिल्कुल हटके काम कर रहे हैं। तो इसमें हमने पूरी दीवार पे चेक्स डाल दिए हैं। चेक्स डालने के बाद में ये टूल है हमारे पास स्टील का, उससे हम ये इसमें थ्री डी लुक दे रहे हैं, क्योंकि इसमें आपको हल्की हल्की लाइनिंग दे दी है ताकि वो एकदम कंबल के या फिर जो कंबल होता है उस टाइप में लगे ये। तो जहाँ जहाँ ये हमारे जॉइंट हुए थे तो उस पर अपने को ये चीज़ डालनी है। और ये चीज़ कंप्लीट होने के बाद में हम इसमें देंगे ब्लैक कलर की बिंदी। जहाँ जहाँ हमने ये बीच में लाइनिंग बनाई थी उसी जगह पे हमें ब्लैक एक बिंदी देनी है और उस बिंदी के अंदर फिर बाद में हमने लास्ट में एक वाइट टिपकी डालनी है। तो ये सारा काम कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद में हम लेंगे इसमें बीच में फ्लावर्स, जो फूल वगैरह बनाएंगे। तो उसमें हम कोई फर्मा वगैरह नहीं यूज़ करते हैं, डायरेक्ट हम हाथ से जो फूल है वो सब चीज़ें हम हाथ से बनाते हैं। तो ये ले रहे हैं हम फूल। तो इसमें हमने बैकग्राउंड में फूल वाला जो कलर होता है वो हमने पिंक कलर लिया है, यानी कि पिंक में ये फूल बना रहे हैं हम। और जो इसमें लाइनिंग और इसका जो शेड देंगे हम इसको फूल को डार्क करेंगे, तो इसमें हम इसी से ही डार्क कलर और एक वाइट कलर यूज़ करेंगे। और इतना प्यारी लगने वाली है ये दीवार, क्योंकि जब पूरी कंप्लीट हो जाएगी ना माशाल्लाह इतनी ज़ोरदार लगेगी ये दीवार के, वास्तव में देखने लायक दीवार। तो देखते रहिए आप। और इसी तरह की वीडियो और पेंटिंग और व्लॉगिंग का काम इस चैनल पे मैं वीडियो अपलोड करता हूँ। तो यही काम देखने के लिए आप हमारे चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर लें। और जिस भी भाई को अगर किसी मकान का या पेंटिंग का काम करवाना है तो वो हमें मैसेज कर दें, हम उसको रिप्लाई देंगे, यानी कि उसी के मैसेंजर पे हम नंबर डाल देंगे, आप उनमें से कॉल कर सकते हो, बात कर सकते हो। तो जिस और अधिकतर मैं जो पेंटिंग या पेंट का काम होता है वो मेरे नज़दीकी कर सकता हूँ, अदर बार नहीं। तो ये हम ले रहे हैं इस फूल में। पहले हमने इसमें इसी जिस तरीके से मैं इसमें वाइट का शेड दे रहा हूँ उसी टाइप में हमने इसमें ब्लैक का शेड, ये लाइट डार्क सिंगल रेड का शेड दिया था और अब मैं इसमें वापस वाइट दे रहा हूँ। और उसी के ऊपर वापस हम एक सिंगल रेड की पिंक, यानी कि भले आप सिंगल रेड ले लो या ऐसे कहीं पिंक ले लो, तो हम इसमें ये लाइनिंग दे रहे हैं उसे कलम की सहायता से। और बीच बीच में हमें फूल, जहाँ फूल का जो बीच सेंटर होता है उसी के अंदर हमें ब्लैक कलर डालना है। तो ये हमने इस दीवार में दोनों साइडों में चेक्स का पैटर्न लिया था और बीच में हम इस दीवार में चार फूल ले रहे हैं और फिर बाद में जो होगा टहनियाँ वगैरह वो भी बनाने वाले हैं। और ये इसको थ्री डी लुक दिखाने के चक्कर में हम इसमें राउंड, गोल राउंड डाल रहे हैं। तो वो हमने एक बाल्टी का ढक्कन लिया था और उसकी सहायता से हमने इसमें गोल राउंड डाल दिया था। और जहाँ जहाँ हमने फूल में ब्लैक कलर दिया था तो उस पर हम वाइट टिपकी दे रहे हैं अंगुली की सहायता से, चाहे आप किसी से भी दे दो। ये हम वाइट टिपकी दे के और ये फ्लावर्स का जो काम है वो हो रहा है। तो इसमें हमने ब्लैक कलर यूज़ लिया है, जो ये हमारे पास है वो ब्लैक कलर है। और हाँ, मेन बात ये है कि सब भाइयों का कमेंट आता है कि आप मटेरियल कौन सा यूज़ करते हो। तो हम मटेरियल अधिकतर सारा प्लास्टिक पेंट यूज़ करते हैं, चाहे आप कोई सा भी मटेरियल ले लो, अल्टीमा ले लो, एपेक्स ले लो, कोई सा ही ले लो, लेकिन हम सारा प्लास्टिक पेंट यूज़ करते हैं डिज़ाइनों के ऊपर। और अधिकतर जो पैटर्न होता है तो भले आप उसमें सतवा पेंट भी यूज़ कर सकते हो, तो मैं अधिकतर सतवा पेंट भी यूज़ करता हूँ और ये चीज़ भी यूज़ करता हूँ। तो दोनों ही कलर बेस्ट है, चाहे आप आपके पास जो मान लो आप उसी से ये दीवार या फिर कोई सा भी डिज़ाइनिंग का काम हो वो तैयार कर सकते हो। तो और ये पूरी वॉल जब कंप्लीट हो जाएगी तो इतनी मस्त लगेगी, क्योंकि वास्तव में जो काम हुआ था इस दीवार को हमें बनाने में पूरा एक दिन लगा था, क्योंकि पूरा दिन लग जाता है। अभी तो ये मैं फास्ट करके और वीडियो डाल रहा हूँ, यानी कि जो पाँच या छः मिनट की जो वीडियो थी ना उसके अंदर हमें पूरा दिन मेहनत करनी पड़ती है, पूरा दिन काम करना पड़ता है, उसके बाद में जाके ये पूरी एक वीडियो तैयार होती है। तो ये वॉल अब कंप्लीट है। तो कैसी लगी आपको एक बार कमेंट करें और शेयर करें हमारी वीडियो, ताकि और भी भाई बहन देख सकें और भी पेंटर भाई है वो हमसे जुड़ सकें। और आपके सभी के सपोर्ट और प्यार से आज हमारे पूरे यूट्यूब पे पाँच लाख सब्सक्राइबर कंप्लीट हो चुके हैं। तो शुक्रिया आप सभी भाइयों का जिन्होंने हमें सपोर्ट करा है। तो ये पूरी वॉल अब कंप्लीट है और लास्ट में कमेंट करके बतावे कि आपको ये दीवार कैसी लगी है। तो और आपको मेन बात ये पूछना है कि अपन जो काम कर रहे हैं वो व्लॉगिंग में बतावें या फिर आप इस पर रिंगटोन डाल के दिखावें। जैसे आप जो कमेंट में बोलोगे ना, फिर अपन उसी हिसाब से काम करेंगे इस पर। भाई अगर किसी को आवाज़ में समझ में नहीं आओ तो फिर अपन इसमें रिंगटोन डाल देते हैं, क्योंकि रिंगटोन के ऊपर ही वीडियो जो भी काम होगा वो, लेकिन उसमें अपन कुछ नहीं बता सकते, उस पर केवल रिंगटोन चलेगी। और अगर व्लॉगिंग में हो तो फिर आप कमेंट करके बतावें कि हाँ भैया आप आवाज़ रिकॉर्डिंग करो ताकि हमें समझ में आवे। तो थैंक यू आप सभी भाइयों का, शुक्रिया।